नमस्कार, मैं Raghunath Prasad आज चर्चा कर रहा हूँ दिनांक 24 दस 2021 को 2020 वर्ल्ड कप क्रिकेट मैच में पाकिस्तान से भारत के हार के बाद हुई घटना पर। जैसे ही भारत हारा, सोशल मीडिया पर मोहम्मद शमी के विरुद्ध कुछ अवांछित तत्वों के द्वारा गलत टिप्पणियाँ की जाने लगी और वो भी बड़ी संख्या में। यह अच्छी बात है कि भारत के बड़े बड़े खिलाड़ियों ने मोहम्मद शमी की तारीफ़ की और अवांछित टिप्पणी करने वालों की निंदा की। बहुत से राजनीतिक नेताओं ने भी मोहम्मद शमी के संबंध में अच्छी बातें कही। दुर्भाग्यपूर्ण है कि विगत कुछ वर्षों में कुछ ऐसे तत्व मनबरू हो गए हैं जो खिलाड़ियों, जब खेल खेल जो जिसे एक स्पोर्ट्समैन स्पिरिट के रूप में लेना चाहिए, खेल को भी धार्मिक और जातिगत आधार पर खिलाड़ियों को बांटना यह कितनी गंदी बात है, इसे सोचना चाहिए। जब वंदना कटारिया भारतीय महिला हॉकी टीम का रिप्रेजेंट कर रही थी इस वर्ष टो, टोक्यो ओलंपिक में और सेमीफाइनल में भारत हार गया, तो वंदना कटारिया जो शेड्यूल कास्ट से बिलोंग करती हैं, उनके घर के सामने कुछ गलत तत्वों ने गलत हरकतें की। यह दुख बहुत ही दुखद चीज़ है, निंदनीय है, इसकी जितनी निंदा की जाए वो कम है। और यही स्थिति अभी मोहम्मद शमी के साथ हुई। वंदना कटारिया कितनी बेहतरीन प्लेयर रही है, चूंकि उसके पहले के मैच में उसने हैट्रिक भी उन्होंने मारा था और बेहतरीन प्रदर्शन विगत वर्षों में वो करती रही। मोहम्मद शमी लगभग आठ वर्षों से भारत का प्रतिनिधित्व करते रहे हैं और बहुत मैचों में ये जीत के कारक रहे। हमें इस बात को नहीं भूलना चाहिए कि वर्ष 2016 में जब कलकत्ता में न्यूजीलैंड के साथ भारत का टेस्ट मैच चल रहा था, उस वक्त उनकी सवा वर्ष की बच्ची आईसीयू में भर्ती थी, लेकिन पूरे जोश खरोश के साथ वो दिन में खेलते थे और खेल की समाप्ति के बाद अपनी बच्ची का हाल चाल लेते थे। वो टेस्ट मैच भारत जीता और जिस दिन जीता उसी दिन उनकी बच्ची डिस्चार्ज भी हुई हॉस्पिटल से। वो सीरीज भी भारत मेरे ख्याल से जीता। 2017 में चैंपियंस ट्रॉफी में भी पाकिस्तान से भारत हारा था। उस समय एक पाकिस्तानी फैन ने भारतीय खिलाड़ियों के निकट जाकर कुछ अवांछित टिप्पणी की, उस पर मोहम्मद शमी उससे उलझ गए। भारतीय खिलाड़ियों ने उन्हें शांत किया, समझा बुझाकर अलग किया। मैं ये कहना चाहूँगा कि हिंदू और मुस्लिम प्लेयर समय समय पर रिप्रेजेंट करते रहे हैं इंग्लैंड का, साउथ अफ्रीका का, न्यूजीलैंड का, ऑस्ट्रेलिया का। हिंदू प्लेयर पाकिस्तान का रिप्रेजेंट करते रहे हैं, बांग्लादेश का रिप्रेजेंट करते रहे हैं और मुस्लिम प्लेयर भारत का रिप्रेजेंट लंबे समय से करते रहे हैं। कोई भी धर्म के आधार पर मैं नहीं समझता कि किसी देश में किसी भी प्लेयर की देशभक्ति पर सवाल किया जाता हो, और करना भी नहीं चाहिए। अगर किया जाता है कहीं तो गलत। और ये अवांछित तट कि इनमें और वैसे लोगों में, जैसे पाकिस्तान अगर हरा दिया भारत को, पाकिस्तान ने, और अगर वो पटाखा फोड़ते हैं या नारा लगाते हैं, तो उन तत्वों में और इन तत्वों में जो अपने खिलाड़ियों की भर्त्सना करते हैं, दोनों में कोई अंतर मैं नहीं समझता। दोनों के विरुद्ध सरकार को समान रूप से कार्रवाई करनी चाहिए और समान रूप और कड़ी कार्रवाई किए जाने के बाद ही ऐसे अराजक तत्व पर रोक लगेगी। मैं आप सभी लोगों के लिए शुभकामना व्यक्त करता हूं, धन्यवाद देता हूं। आपने अगर मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो निश्चित तौर पर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को टच करें, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।